मेरे को दरुवत नी जीटी फोर के बारे में ज़्यादा एक्स्प्लेइन करने के लिए गेम को डेवलप किया है रॉक्स तो उसका सिस्टेम रिकॉर्म की बात करतो है देखो यार दो जीवी में बहुत ही अराम से गेम चल जाता है ग्राफिक काट ज्यादा नीड नी होना चा तो पुड़ा ओपन वल्गेम है अब अराम से डाउलोड कर सकते हो लिंक बिल भी इन डिस्किप्ट सेकंड गेम के उपर जिसका नाम है स्लीपिंग डॉक अब भाई इसके बारे में बताने के जरुवत नी पर फिर भी हमने इसको टॉप टू में लिया है तो यार इसकी बा बात के तो वीडियो रेम आपके पास 256 MB होना चाहिए जो कि आज की डिट पर सभी कंप्यूटर में इससे जाधर रहते है बाई डिफॉल्ट मैं बोल रहा हूं ठीक है और यहाँ पर आपके पास प्रोसेसर होना चाहिए को टू डियो जो कि बहुत ही पुराना है और स्पेस इस खाली मिनिममम यार 15 GB होना चाहिए तो आप अराम से इस गेम को आप खेल सकते हो डाउलोड करना है लिंक विल बी इन देस्क्रिप्शन आप सेम वेबसाइट पर डारेट लिंक जाके डाउलोड कर सकते है तो यार चलते हैं अपने थर्ड गेम के उपर जिसका नाम है ज से चल जाता है इस गेम के बाले में थोड़ा में डिस्क्राइब कर देना चाहता हूं दूस्तो जसक्स टू एक एक एक्शन एडवेंचर एंड शूटिंग में जिसे डबलब किया गया है वेलास स्टूडियो के दोवारा और इस गेम का जो रिलीस डेट है दोस्तों वह आपके बास टूजी भी होना चाहिए ग्राफिक काट की बाद को तो मिनीमुम दस्तों पांसो बारें भी नीड है और दूस्तों प्रसेसर के बाद को दो इंटल को टूडू में अराम से चल जाएगा स्पेस की बाद को तो 10 जीबी के असपास दूस्तों आपके पीसिया ला यह भी आप लो इंट पीसी पर खेल सकते हो तो गाइस इस गेम के बार में तो डिस्क्राइब कर देना चाहता हूं प्रोटोटाइब एक एक अच्छन एडवेंचर और शूटी यह में इसे डेबलब किया गया रेटिकल इंटर्प्राइज के तुरू और दूस्तों इस गे यह में बनीवों 1GB होना चाहिए और ग्राफिक काट की बात कर तो बनीवों 512MB नीड है और प्रोसेसर की बात कर तो इंटल आर कोर मतलब यार बहुती पुराना प्रोसेसर है उसमें आपका गेम अराम से चल जाएगा बढ़ते हैं हमारे फिफ्ट गेम के उपर मैं एसेसें स्ट्रीट दो अमेजिंग ये बी ओपन वर्ल्लड गेम है और असेसेंट की सीरीज के वह भाली भाती जानते हैं यह एपको आपको मैं पता दू एक्षेंटर अडवेंचर शूटिंग यह मैं यहां पर आपको open world map मिलता है यहां पर आपको बहुत सरे missions मिलते है और इस गेम को डबल अप किया गया है Ubisoft के थुरू और यह भी गेम आपको PS3 and Xbox मिल जाता है पर इसे आप PC में भी खेल सकते हो यहां पर हम system requirement पर बात कर लें दोसों के इस game का system requirement अप्रॉक्स बहुत ही लो है इस इस game का system requirement minimum system requirement यहां में बतार हो रहा है minimum 2GB होना चाहिए ग्राफिक काट की बात करतों इन्टल को टूड्यो में अराम से चल जागा स्पेस की बात करते हैं मिनिम्म आपकी PCI laptop 12GB के आसपा स्पेस खाली होना चाहिए इस game का भी लिंक आपको मेरे description मिल जाका आप वहां से हमारे website से download कर सकते हैं परते हमारे 5th game के उपर game है वो है हमारा Far Cry 3 और इसे भी डबलब किया गया है Ubisoft के दोबारा यह भी action adventure ने shooting game है इसमें भी आपको missions complete करने रहते हैं इस game का मेरे को सबसे अच्छा बात यह लगता है कि एक open world है आप पुरा घूंगा मार्फिट कुछ भी कर सकते हैं तो यहाँ पर हम system requirement की बात कर लेते हैं कि दोस्तो इस game का क्या system requirement है कि हम इसे low end PC में खेल सकते हैं यहां दोस्तो फार क्राइट 3 को आप लुएंड PC में खेल सकते हो रहां minimum 2GB होना चाहिए ग्राफिक कार्ट की बात को तो इंटल को टूडियो में अराम से आपका चल जाएगा आपके पास space approach to lgb के आसपा space खाली होना चाहिए तो इस game को आप आराम से खेल सकते हो और इसे भी download करना तो link will be in the description आप जाके download कर सकते हैं हमारे website बढ़ते हैं हमारे छटे गेम के ऊपर नाम है Mafia 2 का action adventure and shooting game action adventure shooting इवल सकते हैं और इसे develop किया गया है 2 के game इस game का मैं विसे के लिए बता दो इस game को आपको publish कप किया गया है इस game को publish किया गया 23rd of August and यह windows platform के लिए पिएस 4 के लिए भी है और वो सभी platform के लिए game उपलव थे और यहां पर हम system requirement की बात कर लेते हैं so guys इस game का system requirement बहुती लो है मतलब जैसे में series चलते आ रहा है अलब जितना उतना ही है RAM minimum 1.5G होना 5G भी होना चाहिए ग्राफिक कार्स की बात को तो minimum 500 अबरा में भी नीड है और प्रोसेसर की बात कर तो में आपका यह game आराम से चल जाएगा space की बात कर तो में आपके पास खाली होना चाहिए और इसमें आपको action adventure shooting पूरा मिलता है यह भी open world game है अगर आपको डाउलोड करना है तो link will be in the description अप अराम से जाए कर से डाउलोड कर सकते हो हमारे 7th game के ऊपर इस सबसे action adventure shooting game है और यह भी आपको open world game है इसे develop किया गया है evaluation and publish किया गया है THQK through और इस गेम के बारे मैं थोड़ा दर डिस्क्राइब करते ना चाहता हूं दूस्तों एक मतलब बोला जाए तो amazing game है इसमें आपको missions मिलते है प्लस आप इसमें थोड़ी funny movement भी कर सकते हैं थर्ड इसमें का graphics होती अच्छ है दोस्तों इसका एक remastered version है बट उसका system requirement थोड़ा हाई है मतलब 4GB RAM में चलता है बट यह सांथ रो ठर्ड है यह दोस्तों आपको 2GB RAM यहां पर हमें system requirement की बात कर लेता हो मैं एक बात बता देना चाहता हूँ इन सभी का लिंग आपको मेरे website पर मिल जाएगा और सभी डारेट लिंग है आप अराम से जाके राम लोग कर सकते हो तो इस गेम को इस गेम का क्या कहना तो गाइस यह गेम आप बोल सकते हो कि यह GTA 4 एंड माफिया 2 का remix है आप यह बोल स 17 में 2011 को एंड गाइस इसका भी system requirement बहुत ही लो है आप अराम से अपने लोएंड PC में खेल सकते हो यहाँ पर हम पता दिस system requirement कि हाँ पर राम आपके बास राम टूच भी होना चाहिए और प्रसेसर की बात कर तो को टुडियो होना चाहिए और हाट डिक्स मिनमों आपके पास 16 जिप का सबस पेस खाली होना चाहिए और मैं एक बात पता देना चाहता हूँ इस गेम को स्टॉल करने से पहले यार पूड़ा अपने ड्राइवर्स को अपडेट कर ले ना क्योंकि लिए यह ट्राइवर्स में फोड़ा लोचा करता है और इसका अगर आपको डावलोड चाहिए तो विल भी इन माई डिस्क्रिप्शन और आपको मेरे वेबसाइट पर आप जाके सर्च कर सकते हो गेम का नाम डाल देना और सब डारेट लिंगे दोस्तों आप अराम से जाके नावलोड कर सकते हो बढ़ते हमारे 9th नंबर वाल गेम है उसका नाम है The Sableter तो यह गेम रिलीज हो था आपका 19 November 2009 के 9 को यह भी आपका पूरा GTA 4 जैसा गेम है इसमें भी आप ओपन वर्ल्ल जैसा गेम है इसमें भी आप घूम फिर सकते हो मिशन कंप्लीट कर सकते हो और वेल गैस इस गेम का मेरे को सबसे अचा बात यह लगता है कि इसका जो सिस्टम रि इसमें भी नीड है एंड दुस्तों प्रोसेसर की बात करते हैं डूल को में गेम अनाम से चल जाएगा आपको मेरे डिस्क्रिप्शन वक्स में मिल जाएगा आप वहां से डाउलोड कर सकते हैं और बढ़ते हैं हमारे आखरी गेम के ओपर यार 10 नंबर गेम आजो 10 नंबर क गेम है उसका नाम एंड उसका नाम है बुली एस इगेम यह गेम भी आपका action adventure shooting गेम है इसमें भी आपको missions मिलते हैं और दोस्तों एगेम की सबसे ची बात यह है कि यह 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 गेम ओपन वर्ल्ड है में आपको बहुत सरे missions मिलते हैं और इस गेम को डबल अब किया गया आपको बतानी के जरुवती अच्छा है इसका जो रिलीस डेट है वह 17 ऑक्टूबर 2006 है और अल्मुस्ट इस अभी प्लाटफॉर्म के लिए इंफक्ट एंड्रोइड के लिए भी खेल सकते हो बट अभी हम PC के बारें बात कर रहे हैं इसका में system requirement थोड़ा बोल देना चाहत अगर आपको इसको भी डाउलोड करना है तो इसका भी लिंक आपको मेरे website में मिल जाएगा आप महां से डाउलोड कर सकते हैं तो बस दोस्तों यही कुछ 10 गेम थे आपके low-end PC के लिए इस दोस्तों कमेंट सेक्शन हो बताना कि आपको कौन सा गेम लगा और मैं फिर बता सबी गेम के लिंक आपको मेरे website में मिल जाएगे आप महां से डाउलोड कर सकते हैं तो बस दोस्तों आचली वीडियो पर से इतना ही था आई होप दोस्तों कि यह वीडियो को पसना रहे वीडियो को लाइक करो शेर को और सब्सक्राइब परो और हाँ दोस्तों अपने फ्र